Hello friends, welcome to Divya Ayurvedic centre. आज का जो हमारा टॉपिक है वो है गर्भ की मासानुमासिक वृद्धि, यानी कि मंथ टू मंथ कैसे गर्भ यानी कि गर्भ की वृद्धि कैसे होती है, इसको हम आज पढ़ेंगे। ठीक है, ये BAMS का सबसे इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है जो कि पूछा जाता है आ, हमारे रचना शारीर में कि गर्भ की मास मासानुमासिक वृद्धि का वर्णन कीजिए या इसकी व्याख्या कीजिए। तो सबसे पहले हम पढ़ेंगे कि ये श्लोक मैंने लिख रखे हैं, आप इसको नोट कर सकें और इसे याद कर सकें तो कर लीजिएगा, वरना हिंदी में तो याद ही रखिएगा। ये सबसे ज़्यादा पूछे जाने वाला क्वेश्चन है। तो सबसे पहले महीने में क्या होता है, शुक्र और शोणित के सहयोग से होने से, शुक्र और शोणित के सहयोग होने से प्रथम मास में गर्भ का स्वरूप कलल होता है। मतलब जब शुक्र और शोणित मिल जाते हैं तब जो गर्भ बनता है वो पहले मास में कैसा दिखता है हमें, कलल स्वरूप का, यानी कलल जैसा, यानी बुदबुदा आकार जैसा दिखता है। फिर हम देखेंगे दूसरे महीने में कैसा लगता है, तो दूसरे महीने में शीत यानी कफ, उष्म यानी पित्त और अनिल मतलब वात से परिपक्व महाभूत के संघत से गर्भ घन बन जाता है। तो दूसरे मंथ में गर्भ कैसा होता है, घन जैसा हमें दिखाई देता है। इसके अंदर जैसे कफ, पित्त और वात, वात पित्त कफ, इन तीनों के और पंच महाभूतों के इन जब इनका संयोग हो जाता है तब जो गर्भ बन जाता है वो कैसा दिखता है, वो घन जैसा दिखा दिखाई देता है, यानी घन के आकार का हो जाता है। फिर हम पढ़ेंगे तीसरे में महीने में क्या होता है, तो तीसरे महीने में दो हाथ, दो पैर और सिर, इनकी पांच पिंडिकाएं निकल आती हैं और अंग प्रत्यंग सूक्ष्म होता है। मतलब क्या हुआ कि तीसरे महीने में उसके हाथ पैर, गर्भ के हाथ और पैर और सिर और पांच पिंडिकाएं निकल आती हैं। मतलब ये पांच, दो हाथ दो पैर और एक सिर, यानी ये पांच पिंडिकाएं निकल जाती हैं, यानी कि उसके हाथ पैर और सिर बन जाते हैं। और इसके अंग प्रत्यंग सूक्ष्म होता है, मतलब बहुत छोटा होता है। सूक्ष्म मतलब क्या हो गया, छोटा। ठीक है, तो जाहिर सी बात है अभी दूसरा ही महीना है तो ये बहुत छोटा होगा। उसके बाद हम पढ़ेंगे चौथे महीने में क्या होता है। तो फ्रेंड्स, चौथे महीने में संपूर्ण अंग प्रत्यंग विभाग पहले की अपेक्षा अधिक स्पष्ट हो जाते हैं। मतलब जो पहले हाथ पैर बने थे वो इतने स्पष्ट नहीं थे, चौथे महीने में स्पष्ट हो जाते हैं। और चौथे महीने में सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट क्या है कि चौथे महीने में हृदय जो होता है वो स्पष्ट होने से चेतना धातु व्यक्त होती है। मतलब क्या हुआ कि हृदय जो है वो अच्छा बन जाता है, मतलब कंप्लीट बन जाता है। और इस हृदय के धक धक की आवाज़ आने लगती है गर्भ में से, तो उसी को हमने कहा है चेतना धातु व्यक्त होती है, मतलब उसमें आत्मा आ चुकी है, यानी हृदय जो है, हार्ट जो है वो धड़कने लगा है। दो हृदय, दो हृदय होने से गर्भिणी स्त्री को दो हृदयनी कहते हैं। कैसे? जो गर्भिणी है यानी कि जो गर्भवती महिला है उसके अंदर दो हृदय हो जाते हैं ना, एक बालक का हृदय हो गया यानी गर्भ का हृदय हो गया और एक उसका खुद का हृदय हो गया, तो उसमें दो हृदय होने की वजह से हम उसे दो हृदयनी कहते हैं।
फ्रेंड्स, अब देखेंगे पांचवें महीने में क्या होता है। तो पांचवें महीने में मन अधिक प्रबुद्ध एवं सचेत हो जाता है, यानी कि पांचवें महीने में उसका मन काम करने लगता है। ठीक है, उसके बाद देखते हैं छठे महीने में बुद्धि अधिक प्रव्यक्त हो जाती है, यानी कि छठे महीने में उसके अंदर बुद्धि भी आ जाती है, मन भी आ गया और बुद्धि भी आ गई अब, और आत्मा पहले ही आ गई थी तीसरे महीने में, यानी हृदय तीसरे महीने में ही बन गया था, हाथ पैर और सिर दूसरे महीने में बनता है, और पहले महीने में कैसा लगता है वो कलल जैसा होता है, यानी सिर्फ एक बुदबुदाकार का एक पिंड बनता है। ठीक है, अब हम देखेंगे सप्तवें महीने में क्या होता है। तो सातवें महीने में संपूर्ण अंग प्रत्यंगों का विभाग अधिक स्पष्ट हो जाता है, यानी जो उसके हाथ पैर थे वो बिल्कुल अच्छे से अब बन चुके हैं। इस महीने में पैदा हुआ बालक जीवित रह सकता है, यानी कि अब वो कंप्लीट बन चुका है। अगर इस महीने में पैदा होता है बालक तो वो मतलब जिंदा रह सकता है, लेकिन उसमें कुछ ना कुछ कमी रहेगी, यानी अभी कुछ ऐसी चीजें हैं जो नहीं बनी होंगी तो उसमें बुद्धि का कम होना, मंद होना, ऐसे कुछ लक्षण दिखाई दे सकते हैं। उसके बाद हम देखेंगे कि आठवें महीने में बच्चा गर्भ में कैसा दिखता है। तो आठवें महीने में ओज स्थिर यानी चंचल होता है, यानी कि अब उसमें चंचलता आ रही है। मतलब अगर सातवें महीने में बच्चा पैदा हुआ है तो उसके अंदर चंचलता इतनी ज़्यादा नहीं होगी, वो इतना ज़्यादा चंचल नहीं होगा। ठीक है, तो इसमें हमने देखा कि ओज स्थिर होता है, मतलब उसमें ओज का मतलब क्या हो गया, इम्यूनिटी, यानी कि उसमें ताकत भी ज़्यादा होगी, बीमारियों से लड़ने की क्षमता उसमें ज़्यादा होगी, जबकि सातवें में जो बच्चा पैदा होगा उसमें इतनी ज़्यादा क्षमता नहीं होगी बीमारियों से लड़ने की। इस महीने में बालक पैदा होने पर नेतृत्व के भाग के कारण तथा ओज धातु अस्थिर होने से बालक जीवित नहीं रहता। मतलब इसमें चंचलता और ओज ये सब अभी बनी रहे थे, ठीक है, कंप्लीट तो नहीं हुए थे, आधा ही बने थे। तो अगर अब पैदा हो गया तो उसके अंदर आधा तो लड़ने की क्षमता है, आधा वो चंचल भी है, तो अब वो पैदा हो गया तो उसमें जब वो चंचलता करेगा या फिर बीमारियां अगर उसके पास जरा सा भी आती हैं तो वो आधा ही यूज कर पाएगा। तो यानी कि आधा जो उसके अंदर इम्यूनिटी बनेगी, यानी कि एंटीबॉडीज बनेंगी, वो उसकी बॉडी को नहीं संभाल पाएंगी, जिसकी वजह से उसकी मृत्यु हो जाएगी। यानी कि इस महीने में बच्चा जीवित नहीं रह सकता, लेकिन इस महीने में सातवें महीने में रह सकता है। क्यों? क्योंकि इसके अंदर जरा सा भी अभी ओज नहीं बना है, तो यानी इसमें एंटीबॉडी भी नहीं बनेगी। अगर बीमारी आती भी है इसके पास तो ये खुद नहीं लड़ेगा अपनी बॉडी से ज़्यादा। तो हमें क्या करना होगा, इस, इसमें क्या होगा, हम उसे एंटीबॉडीज बाहर से दे सकते हैं जिससे वो बच सकता है। लेकिन इसके अंदर वो खुद लड़ने लगेगा तो उसकी खुद की आधी एंटीबॉडीज बनेंगी, तो उसके बॉडी के लिए ही वो घातक हो जाएंगी और उसकी मृत्यु हो जाएगी। यानी अगर आठवें महीने में गर्भ बनता है, यानी कि अगर आठवें महीने में डिलीवरी होती है बच्चे की, तो वो उसके बचने के बहुत कम चांसेस होते हैं। लेकिन अगर सातवें महीने में उसकी डिलीवरी हो जाती है तो वो बच सकता है। उसके बाद देखते हैं नौवें और दसवें ग्यारहवें महीने में क्या होता है और बारहवें में। तो नौवें, दसवें, ग्यारहवें और बारहवें में से किसी भी महीने में गर्भ का स्वाभाविक प्रसव होता है। यानी कि मेनली माना जाता है कि नौवें महीने में डिलीवरी होनी होना सबसे अच्छा माना जाता है। इसके बाद यदि प्रसव हो तो विकारी गर्भ समझा जाता है। मतलब ग्यारहवें महीने, बारहवें, ज़्यादा से ज़्यादा बारहवें महीने तक डिलीवरी हो ही जानी चाहिए। अगर इसके बाद डिलीवरी होती है तो यानी कि उसमें कुछ ना कुछ विकार, यानी कि उसके अंदर कुछ ना कुछ बीमारी जरूर पाई जाएगी। यानी कि अगर बारहवें महीने के बाद कोई बच्चा पैदा होता है तो उसके अंदर कोई ना कोई विकार यानी बीमारी जरूर पाई जाएगी, वो स्वस्थ गर्भ नहीं होगा। तो फ्रेंड्स, ये था मासानुमासिक वृद्धि गर्भ की कि हर मंथ मंथ टू मंथ कैसे गर्भ बनता है और उसमें क्या-क्या वृद्धि होती है, उसके अंग प्रत्यंग कब कब और किस किस मंथ में कौन-कौन से अंग बनते हैं। तो फ्रेंड्स, अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो लाइक कीजिए हमारी इस वीडियो को और सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को। ओके फ्रेंड्स, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।